टॉम हॉलैंड ने स्पष्ट किया है कि उन्होंने अपनी जिंदगी और करियर का श्रेय स्पाइडरमैन को दिया है। उनके अनुसार अगली फिल्म की विरासत को जीने की आवश्यकता पर जोर दिया गया है। इसके साथ ही Saw 11 में टॉबिन बेल जिगसॉ के रूप में लौटते हुए नजर आएंगे, जो कि फ्रेंचाइज की जटिल समयरेखा में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। जिगसॉ, जिसका असली नाम जॉन क्रेमर है, अपने शिकारियों को जीवन के पाठ पढ़ाने के लिए खतरनाक जाल में डालता है। यह फिल्म Saw 10 के बाद की घटनाओं पर आधारित होगी। फिल्म Saw 11 फीट 27 सितंबर 2024 को रिलीज होगी, जो जिगसॉ के जीवन के नए दृष्टिकोणों को उजागर करने का वादा करती है। इसके अलावा आने वाली एनाकोंडा रीबूट में डेनियला मेलियर, पॉल रड और जैक ब्लैक जैसे सितारे शामिल हैं, जो दर्शकों के लिए एक नया अनुभव पेश करेंगे। हचवे ने द प्रिंसेस डायरीज 3 फीट के लिए अपनी खुशी व्यक्त की है, जिससे प्रशंसकों में उत्साह बढ़ता दिखाई दे रहा है। एडेल लिम्ब ने फिल्म के मूल विषयों पर जोर दिया है, जिसमें महिला सशक्तिकरण और मेंटरशिप शामिल है। उन्होंने प्रशंसकों को एक जादुई अनुभव का आश्वासन दिया। इसके अलावा स्क्रीम 7 की वापसी का ऐलान किया गया है, जिसमें नेव कैंपबेल की वापसी का बड़ा आश्चर्य है। यह फिल्म 27 फरवरी 2026 को रिलीज होने वाली है। अंत में वेनम द लास्ट डांस का ट्रेलर दर्शकों में उत्साह पैदा कर रहा है, जिसमें नल के चरित्र की पहली झलक दिखाई गई है। यह फिल्म 25 अक्टूबर 2024 को रिलीज होगी।